बिहार में सियासी सरगर्मियों के बीच भाजपा ने अपने बागी नेता पर सख्त कार्रवाई की है। भोजपुरी एक्टर पवन सिंह को भाजपा ने बाहर का रास्ता दिखा दिया है। पार्टी ने उन पर अनुशासनहीनता का आरोप लगाया। बता दें कि पवन सिंह काराकाटा संसदीय सीट से निर्दलीय चुनाव लड़ रहे हैं और यहीं से एन डी ए समर्थित उपेंद्र कुशवाहा चुनावी मैदान में हैं। पार्टी ने दल विरोधी गतिविधियों में शामिल होने के लिए बिहार भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष सम्राट चौधरी के आदेश से किया है। भारतीय जनता पार्टी के बिहार इकाई के अरविंद शर्मा के हस्ताक्षर से जारी पत्र में लिखा गया कि लोकसभा चुनाव में आप एन डी ए के अधिकृत प्रत्याशी के विरुद्ध चुनाव लड़ रहे हैं। आपका ये कार्य दल विरोधी है, जिससे पार्टी की छवि धूमिल हुई है और पार्टी अनुशासन के विरुद्ध अपने ये कार्य किया। अतः आपको दल विरोधी इस कार्य के लिए माननीय प्रदेश अध्यक्ष के आदेश अनुसार पार्टी से निष्कासित किया जाता है। बता दें कि पहले से ये कयास लगाए जा रहे थे कि काराकाटा लोकसभा क्षेत्र से निर्दलीय उम्मीदवार पवन सिंह नाम वापस नहीं लेते हैं तो पार्टी बड़ी कार्रवाई कर सकती है। इसके संकेत तब और मिले थे जब रोहतास जिले के डेहरी ऑन सोन में बिहार सरकार के वन व पर्यावरण मंत्री भाजपा नेता डॉक्टर प्रेम कुमार ने अभिनेता पवन सिंह को लेकर बीते चौदह मई को बयान दिया था। नामांकन वापसी की अंतिम तिथि सत्रह मई से पहले दी गई थी। ये बयान काफी चर्चा में रहा था और एक्शन की बात तय मानी जा रही थी। बता दें कि प्रेम कुमार ने कहा था कि पवन सिंह लंबे समय तक बीजेपी में रहे हैं। अब अगर वो निर्दलीय नामांकन किए हैं तो ऐसे में अगर समय रहते वो अब नाम वापस नहीं लेते तो उन पर पार्टी आवश्यक कार्रवाई करेगी। उन्होंने डेहरी के एक निजी होटल में चंद्रवंशी महासम्मेलन को संबोधित करते हुए भोजपुरी अभिनेता पवन सिंह को नसीहत दी थी और कहा था कि अगर समय रहते वो मैदान से हट जाते हैं तो पार्टी उनको लेकर कुछ विचार कर सकती है, अन्यथा उन पर कार्रवाई निश्चित है। पवन सिंह के काराकाटा सीट से चुनाव लड़ने पर सबसे ज्यादा नुकसान भाजपा समर्थित उम्मीदवार उपेंद्र कुशवाहा को होगा, क्योंकि पवन सिंह भाजपा के कोर वोट को काट सकते थे। ऐसे में भाकपा माले से इंडिया गठबंधन के उम्मीदवार राजा राम कुशवाहा की राह आसान हो जाएगी। फिलहाल पवन सिंह के मैदान में उतरने से काराकाटा सीट पर मामला त्रिकोणीय हो चुका है। इस सीट पर एन डी ए की तरफ से उपेंद्र कुशवाहा तो इंडिया गठबंधन की ओर से राजा राम कुशवाहा मैदान में हैं। वहीं दूसरी ओर पवन सिंह निर्दलीय ताल ठोक रहे हैं। इसके पहले भाजपा ने पवन सिंह को आसनसोल से अपना उम्मीदवार बनाया था, लेकिन पवन सिंह ने अपने निजी कारणों का हवाला देते हुए टिकट वापस कर दिया था।